गैंग रेप के मुझजिम ने गिरफ्तार हुनी के सम्मन ने पीडित परिवार द्वारा नयाय की गुहा पुलिस अधिक्षक से लगाई पीडित परिवार ने बताया कर हमें नयाय न मिले तो अगला स्टेप पूरा परिवार आत्महत्या कर लेगा नयाय के लिए लगाई गुहा पुलिस अधिक्षक से मनोश शुकला पीडित परिवार ने बताया कि सरकार एक तरफ महिला सशक्ती करल के अभियान चलाकर सशक्त बनाने की बात करती है और वहीं दूसरी तरफ एक पीडित परिवार जिसका गैंग रेप किया जाता है जब वह पीडित परिवार थाने जाता है वहां पर भी एप्लिकेशन नहीं ली जाती है और फिर पुलिस सा धिक्षक के पास जाता है वहां भी कोई सुनवाई नहीं होती है पीडित परिवार ने माननी नियाले के दर्वाज़े पर पहुश गए जब अपनी गुहार लगाई तब वहां से आदेश पारित होता है सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजी गरत किया चाए नियाले के आदेश के अनुसार तब कोतवारी में फायार दर्श होती है अभी तक कोई नियाय नहीं मिला वहीं पिश्चासान ने मुल्जीम को इतना बढ़ावा दिया कि वहाए दिल पीडित परिवार को टॉर्चर करते वहते ही जहां से मारने की धंकी दिया करते ही जब पीडित परिवार अपने थाने जाता हे यह मलजीम किये जाएंगी अगर कोतवाली Barnet से लिखा गया होता तो तात्काल किये जाता तब पीडित परिवार ने का कि मैं पहले यहीं गुहार लगा या पर हमारी अप्लिकेशं नहीं लिखिगा तब मैं नयाले के दर्वास से गया, मनोश शुक्ला ने बता कि हमें तीन महास से नया नहीं मिला है, अगर आप हमें नया ना मिला, तो पूरा परिवारात महत्या कर लेगा तो आज इस प्याफित है, आज क्या कहा है, मैं अपनी जीवन लीला पूरे परिवार समय तमाप कर दूँगा, तो मेरी कहीं स्कुनवाई नहीं हो रहे हैं, योगी अधितिनात के दर्वार में करेंगे, तो आज इस प्याफित है, आज क्या कहा है? कोई कारवहही में बताए कि स्योस आप चांस कर रहे हैं, और स्योस आप के हाँ जाओ तो बोलते हैं, ये लगने वाला है, ये लगने वाला कोई अधिकारी कुछ नहीं कर रहा है, हमारे पास आध आठ राएं जो ऐसे डाकुमें जिन-में साब अधिकारियों ने गलल लिख जा रहा है जो भूजी पती है इसलिए उनको बचाया जा रहा है मैं गरीब देखती हूं इतले मेरी सुनी नहीं नहीं जा रही है कि आप अगर मैं आप अगर मैं जाता है अगर मैं त्वाने जाता हूं वहां करका दिया जाता है इसका रेप वह इसके लोगों ने किया है तो मिल्जास को आगे तॉल हो गए इस सर्मान है अगर से पामे रशें को रोगी देश प्रदेश की हर छोड़ी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल RTI News 24 और पेल आइकन दबाना ना भूरें जिससे हर खबर आप तक पहुचा सके हम सबसे पहले